नमस्कार, स्वागत है आपका। मैं हूं शैली और आप देख रहे हैं NJP India. बंदे का नाम है एयरपोर्ट, मिस्टर एयरपोर्ट, आप हवाई अड्डा कह लीजिए। फिल्म अभिनेता गोविंदा के सवाल पर कुछ इसी अंदाज में जवाब देते हैं satish kaushik. यह फिल्म थी स्वर्ग। बॉलीवुड में हास्य का दूसरा नाम satish kaushik था। लोग रंगों का पर्व मनाकर जब सोकर उठे तो खबर आई कि कौशिक नहीं रहे। हम उनके गांव धनौंदा पहुंचे हैं। महेंद्रगढ़ जिले का यह गांव रेवाड़ी महेंद्रगढ़ मार्ग पर स्थित कनीना कस्बे से लगभग पाँच किलोमीटर है। आज इस रास्ते पर गांव धनौंदा की ओर जाते लोगों के चेहरे पर छाई उदासी ही आगंतुकों को बता देती है कुछ बुरा हुआ है। धनौंदा पहुंचते ही यह पता लग जाता है यहाँ की माटी का लाल उस दुनिया से चला गया जहाँ से कोई लौट कर नहीं आया। तेरह अप्रैल उन्नीस सौ छप्पन को जन्मे कौशिक ने बचपन में ही गांव छोड़ दिया था, मगर माटी से अपनी जड़ों का लगाव कभी कम नहीं होने दिया। वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर में दिल्ली यूनिवर्सिटी के किरोड़ीमल कॉलेज से ग्रेजुएशन करने के तुरंत बाद उन्होंने एक्टर बनने की ठान ली थी। फिल्म अभिनेता के संघर्षपूर्ण सफर को जानने से पहले यह जान लेते हैं कि गांव में रह रहे उनके चचेरे भाई क्या कह रहे हैं। उनके भाई की बातें कौशिक की धार्मिक आस्था और गांव गढ़ी महासर माता के प्रति उनकी श्रद्धा को दर्शाती है। यह दो वर्ष पहले गांव आए थे, सबसे मिलकर गए थे। सुनिए उनके भाई की अपनी कौशिक के अंतिम बार गांव आने की कहानी।
हाँ, दो साल पहले आए थे जी वो नवरात्रों में यहाँ महासर माता जी के यहाँ।
हम्म।
हाँ, तो वहाँ पर यहाँ से हम चले गए थे, उधर से वो आ गए थे और फिर वहाँ से पूजन वूजन करके फिर अपने यहाँ पर घर पर आ गए थे। यहाँ से सबसे मिलकर गए हैं, वो मंदिर में भी होकर गए हैं सब चीज़। कुछ तो अपने आप भी आ जाते थे, कुछ भाई लोग इनवाइट भी करते थे। जैसे टूर्नामेंट होती है, टूर्नामेंट में इनवाइट करते थे। अब दो साल पहले ही टूर्नामेंट हुई थी, इकतालीस हजार की ट्रॉफी वो दे गए हैं गोवर्धन लाल बनवारी लाल के नाम से।
कौशिक के भाई ने जो बताया उससे स्पष्ट है कि गढ़ी महासर माता के प्रति उनकी गहरी आस्था थी। धनौंदा गांव के उनके मित्रों में नंबरदार राजेंद्र सिंह प्रमुख है। राजेंद्र की पत्नी जब वर्ष दो हज़ार पाँच में सरपंच निर्वाचित हुई तब भी कौशिक इस खुशी में शामिल होने के लिए गांव पहुंचे थे। महानगर में पहुंचकर भी सनातन संस्कृति के प्रति उनका लगाव कम नहीं हुआ था। वरिष्ठ पत्रकार महेश कुमार वैद्य का भी उनसे कई बार मिलन हुआ। महेश कुमार वैद्य बताते हैं,
satish kaushik जी से मेरा कई बार मिलना हुआ। वह एक बार बहरोड जब आए थे तो उन्होंने डिनर पर हमको बुलाया था।
इसके बाद धनौंदा आए या जब भी कभी दक्षिण हरियाणा का उनका दौरा हुआ या रेवाड़ी का दौरा हुआ, उन्होंने हमको हमेशा याद किया। मैंने उनको नज़दीक से देखा, समझा, तो मुझे लगा कि उनके मन में हरियाणवी संस्कृति को बढ़ावा देने के प्रति एक ललक थी। वे चाहते थे कि हरियाणा का ठेठ देसी अंदाज फिल्मी दुनिया में अपनी धाक जमाए और वह फिल्म सिटी के निर्माण के प्रति भी बहुत गंभीर थे। उनका विजन कहाँ तक पहुँचा मुझे जानकारी नहीं है, लेकिन वह मनोहर लाल के प्रति बहुत कृतज्ञ थे। वह कहते थे कि हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल हरियाणवी फिल्मों को बढ़ावा देने के लिए बहुत गंभीर है। वह चाहते हैं हरियाणा में हरियाणा फिल्म सिटी बने। तभी मनोहर लाल ने उनको हरियाणा में बड़ा दायित्व भी दिया था। satish kaushik ये चाहते थे कि अपनी संस्कृति, सनातन संस्कृति फले फूले, लेकिन फूहड़ संस्कृति पनपे नहीं, फूहड़ संस्कृति पर अंकुश लगे, ये उनका दृष्टिकोण था।
महेश वैद की तरह ही क्षेत्र के सुप्रसिद्ध उद्यमी व बीएमजी मॉल के निदेशक रिपु दमन गुप्ता और अभिनय से जुड़े गोपाल शर्मा भी ये कहते हैं कि satish kaushik कई वर्षों से हरियाणवी फिल्मों को बढ़ावा देने के लिए प्रयासरत थे।
आज satish kaushik जी का देहांत का समाचार सुन के बड़ा दुखद समाचार मिला मुझे। थोड़े दिनों पहले आज satish kaushik जी रेवाड़ी बीएमजी मॉल में पूरे अपनी फिल्म छोरियां छोरों से कम नहीं होती के प्रमोशंस के लिए पधारे थे अपनी पूरी टीम के साथ। वो हरियाणवी फिल्म को और हरियाणवी उनको बनाने के लिए बहुत ज़्यादा प्रयासरत रहते थे। उन्होंने अथक प्रयास किए और बॉलीवुड के अंदर एक वो चमकता सितारा थे। बॉलीवुड भी सुनकर इसकी इनकी बड़ी स्तब्ध है कि इस छोटी सी आयु में छियासठ वर्ष की आयु कोई ज़्यादा नहीं होती और वो उस आयु में वो इस दुनिया से अलविदा कह के चले गए। ये बड़ी दुखद बात है। यहाँ पर आने के बाद वो रेवाड़ी में कई स्कूलों में भी गए, वहाँ पर भी प्रमोशंस करते रहे। तो इस चीज़ का हमें बड़ा दुख है।
आज हरियाणा की माटी ने एक जिंदा दिल इंसान और एक जीवंत कलाकार खो दिया। satish kaushik जी अपनी हंसी के पीछे एक गहन दर्द छुपाए हुए थे। उनकी अपनी माटी से जुड़ी हुई अनेक यादें अंत तक उन्हें जीवंत करती रहेंगी। हाल ही में गत वर्ष जब वह अपनी फिल्म छोरियां छोरा तै कम नहीं के प्रमोशन के लिए रेवाड़ी आए तो उनसे मुलाकात हुई। जैन पब्लिक स्कूल में उनका एक कार्यक्रम रखा गया और उन्होंने जिंदा दिली से यह बात स्वीकार की कि हर कलाकार को अपनी माटी के लिए कुछ ना कुछ अवश्य करना चाहिए। माटी से जुड़ा होकर ही कलाकार बड़ा हो सकता है। भगवान उनकी आत्मा को शांति प्रदान करे।
बहरहाल हम ये कह सकते हैं कि satish kaushik ने पूरे देश में न केवल अपने गांव का बल्कि हरियाणा का नाम रोशन किया। आज सुबह ग्रामीणों ने यह सुना कि satish kaushik नहीं रहे तो सहसा लोगों को यकीन नहीं आया। यकीन आए भी कैसे? उनकी उम्र मात्र छियासठ वर्ष थी। मृत्यु के समय यह दिल्ली में थे, जहां अस्पतालों की कमी नहीं है, मगर दिल का दौरा ऐसे पड़ा कि उन्हें बचाया नहीं जा सका। कौशिक जब भी हरियाणा आते थे, खुलकर पत्रकारों से अपने बारे में बातें करते थे। वह बताते थे कि किस प्रकार संघर्ष से उन्हें फर्श से अर्श पर पहुंचने का मौका दिया। सतीश के मन में बचपन से ही हास्य अभिनेता बनने का सपना था। ग्रेजुएशन करने के तुरंत बाद ही उन्होंने नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा में दाखिला लिया। यहाँ पर उनका संपर्क anupam kher जैसे दोस्तों से हुआ। यही दोस्ती बाद में परवान चढ़ी। satish kaushik कहते थे कि वह महमूद साहब और जॉनी वॉकर की तरह कॉमेडी करना चाहते थे, मगर मुंबई पहुंचकर भी उन्हें एक्टिंग का मौका नहीं मिला। तब इन्होंने डायरेक्टर बनने का फैसला लिया। फिल्मों में काम नहीं मिलने पर कौशिक को कुछ दिन कपड़ा मिल में भी काम करना पड़ा। मिल में काम करते हुए उन्होंने नारिदा बाबर का थिएटर ग्रुप ज्वाइन किया। दिन में मिल में काम करना और रात को थिएटर में। आखिरी इनका संघर्ष रंग लाया। पहले शेखर कपूर के असिस्टेंट बने और बाद में खुद इस भूमिका में आ गए। मासूम जोशीले व मिस्टर इंडिया के बाद काम के साथ नाम भी मिला तो कौशिक हास्य अभिनेता, अब निर्देशक और निर्माता सहित एक साथ कई भूमिका में छा गए। वह कहते थे कि जिसके बोनी कपूर जैसे और जावेद अख्तर जैसे दोस्त हो तो उसे फिल्म जगत में पैर जमाने में मुश्किल नहीं होती। मुख्यमंत्री मनोहर लाल के प्रति हमेशा कृतज्ञता व्यक्त करते थे। हरियाणा सरकार ने उन्हें हरियाणा फिल्म प्रमोशन बोर्ड का चेयरमैन नियुक्त किया था। यह हरियाणा में एक फिल्म सिटी बनाने के इच्छुक थे, मगर उनकी यह इच्छा अधूरी रह गई। परिवार के प्रति उनका लगाव गहरा था। उनके सभी भाई फिल्मी दुनिया से जुड़े हुए हैं।